हाँ बेटा आप तक आपनी जो है continuity को फिनिश किया फंक्शन की continuity आपने बढ़ी बेटा इक पॉइंट के लेगे इंटरब लेगे हमें किसी पॉइंट पे किसी फंक्शन की यह को बेरियरिल्टी या डिफ्रेंशिबिल्टी वेटा चाहिक आपने लेकिन क्या होता है अगर मैं पात करूं किसकी एफ डैस एक तो बेसिकली क्या होता क्या है अगर मैं देख रहे हो आप एक्स की वैडियो एक पर कोई पॉइंट बहुता है लिमिट एक्स पर होता है लिमिट अग्स एक्स अंडिंग टू ए एक्स माइनस एक डिवाड़ बाइड बाई एक्स माइनस तक यह जो है मैं डारेक्ट आपका प्लस वन गलास का लिउज कर आपके रहे हो आपके लास में आपनी बाद पढ़ चुकिए और डारेक्टा में अगर के लिए जो फस्त प्रिंसिबल है डिफ्रेंशेशन का हम लोग है इसको बढ़ चुकिए है तो यह सोचा जाए तो क्या है डिफ्रेंशेशन जो है किसी भी फॉंशन का अगर आप इसक जब के की लिफ्रेंशेबल ऑस और यह सींपल से ही बात एंग ईसका बहुत सिंपल सयानसर है if this limit exist function आपका differentiable होगा यह limit क्या अगर है कि exist करेगी और limit कभ exist करती है you know it very well कोई की limit तब exist करती है जब उसकी left hand limit बराबर क्या होगा है उसकी right hand limit तो अगर यह जो expression इसकी एगर left hand limit और right hand limit आपके पास क्या होगे एकॉल हो जाए तो हम यह कहेंगे this exist यह कभ exist करेगा in order to exist this देखी मिटा यह exist करेगा तभी यह exist करेगा और यह कभ exist करेगा यह तब exist करेगा जब limit x tends to a negative ठीक है और as it is expression is equal to limit x tends to a positive और यह expression आपका क्या रहेगा as it is means मैं यहाँ पर f of x minus f of a divided by x minus a कहसर तम हो और यहाँ पी f of x minus f of a divided by x minus a अगर यह दो दो limits आपके equal हो और finite हो finite value equal हैंगी तो यह नहीं कहेंगे कि right hand side के limit exist करती है but क्या होता है इस case में आप जो है function की limit नहीं निकाल दा गीटा देखे left hand limit तम कब कहते हैं left hand limit तम तम कहते हैं जब limit x tends to a negative किस पर लगता हो function पे लेकिन अब जो है limit तो लग रही है a negative लेकिन वो function पे नहीं लग रही है और इसको क्या बोलते हैं इसको मोलते हैं right hand derivative तो यह अगा differentiability का answer कोई भी function का differentiation यानि f-a तब exist करता है जब हमारे पास उस particular point पे जहां पर आप उसका differentiation करते हैं वहां पर left hand derivative बराबर क्या आएगा right hand derivative so always keep in mind in order to be a function to differentiable at any point at that point left hand derivative of the function must be equal to the right hand derivative अब यह तो वेटा थ्रोड़ोटिकल बाग है अब कुछ बच्चों को यह पॉइं पॉइंट सब्सक्ता नहीं ब्याया होगा मैं एक तो example आपके सामने रखता हूँ क्यों सोल करते हैं उसके बेस पर आपको पता चलेंगा कि वाति लिए कैसे होता है जैसे देखो यह कि उसका पचेक करते हैं कि वीर की वर्मीने फंक्शन लेको आपको यह फंक्शन दिया रहा है और मैं clear कर देता हूँ आपको यह फंक्शन आपका non uniformly defined में पेटा piecewise different है फंक्शन की वाल्यू x रहेगी अगर x एक से छोटा है x is equal to one and x is equal to two first of all, मैं आपको यह कुशन सब्सक्राइब बता हूँ at x is equal to one देखिए at x is equal to one पे यह differentiable है या नहीं इसको check करने कि आपको क्या करना पड़ेगा आपको calculate करना पड़ेगा इसका left hand derivative as well as right hand derivative तो formula नहीं की का formula क्या था जैसा मैंने यहां दिखा है आपको limit x tends to a negative अब a की जिए को नहीं पेटा? 1x तो limit में आपके आपके x tend into one negative as per the formula क्या नहीं को f of x f of x ठीक है minus में f of क्या है वाबे? a but यहाँ पर a का कुण को कर रहा है? f of 1 divided by x minus now we choose the values limit x tend into one negative देखिए इसका क्या मतलब है one negative इसका मतलब है x is somewhat less than one x जो आपका f वो one को left hand side से approach कर रहा है real number रहें के यहां जिदी one है x tends कर रहा है from this side और this side से go tend कर रहा है उसके जहीं कितना भी close हो लेकिन one से slightly क्या रहेगा? lesser रहेगा so for the less than one आप जो है f of x के इसमाने पर क्या रख सकते है x रख सकते है इसलिए मैंने इसके जिए पर क्या रख सकते है x रख सकते है अच्छा f of one का क्या मतलब है what is the meaning of f of one f of one का मतलब यह है कि f x में किसी ने x को equal कर दिया बन गी x के equal to one equal to one किस इसमें इसमें तो अगर x 1 के equal है तो देखो जांगे x को अगर हम 1 रखे तो value यहां रख की जाएगी नहीं क्योंकि तो less than one के लिए है यहां रख की जाएगी यहां रख की जाएगी यहां रख की जाएगी yes this is equal to one so two minus one आपके पास f1 की value कितनी आएगी इसमें जिस भी point आपको चेक करना है उस point का function के लएदु पहले नहीं का पासएगी वन है तो minus नहीं क्या है आपको अब देखिए होपर भी x-1 निचे भी x-1 तो यह expression आपको क्या हो चुका है क्योंकि x1 की बोल में है तो limit इसकी क्या उफ़ाएगी अब मैं चैख क्वारता हुँ तगशथ substitute the values limit x tends to 1 positive 1 positive की limit f of x इसको simplify करेंगा तो limit x tend to 1 positive उपर अगर minus और ले लिया जाए गेटा तो इसके भी x minus 1 होगेगा निचे भी x minus 1 है यह तो लोग है इसके होगे minus 1 आज़ पका तो minus 1 की लियुट कुछ भी minus 1 ही रहेगा तो यह आपके पस क्या है x minus equal पर लोग x minus 1 निचे अब आपने क्या नोट करेंदा left and derivative आपके पस क्या है 1 और right and derivative क्या है minus 1 तो क्या नोट कर रहे है यह भी finite value है यह भी finite value है यह भी finite value है but they are not equal वो तो लोग बराबर नहीं है, तो LHD is not equal to RHD, left hand derivative is not equal to right hand derivative, so we can say that this is not a differentiable at one, इसी तराम जो इसको 2 पे चेक करते हैं, चलो करते हैं, नेक्स पार्ट में पार्ट, हाँ तो पेटा एक पार्ट अमने सोर के लिए, इसके differentiability अमने चेकती पेटा, वन पे, और क्या पाया, कि this is not a different principle at one, यानिकि one-k phrase की कोई ऐसे tangent access नहीं करें जिसका कि शुलोग क्या हूं, फाइन हो, अब इसका अग्ला पाड़ा जाएंगे, x पराबर 2 पेश को चेक करना है, x पराबर 2 पेश को चेक करना है, और को एक चिदम आपको clear कर देता हूं, पेटा, x पराबर 2 पेश को चेक करन चेक करना है, यह method के काम रहेगी, function की दोपर value के आपको चेक करना है, then after, you know, left and derivative हम बात करें किसी, at x पराबर 2, देखें, जिसनी point पे बात करने है, उसी value के लिए function की value को note करके रखेंगे, limit x tending to 2 negative function minus 2 के function की value, divided by x minus 2, देखें का, limit x tends to 2 negative, under this condition, f of x के लिए पर क्या हैगा, पता सकते हो, 2 negative, less than 2, less than 2 कहाँ है, देखें, less than 2 जहाँ है, 2 minus x तोपर क्या हैगा, 2 minus x, minus नहीं कितना बेटा, 0, निचे क्या है, x minus 2, उपर 2 minus x, निचे x minus 2, या देखें, minus 1, अब मैं राइट ही देखेंगे, चेकर अफाब से, limit x tends to 2 positive, function minus 2 के function की value, divided by x minus 2, so limit x tends to 2 positive, what is the function when x is 2 positive, देखें बेटा, more than 2 के function क्या रहेगा, ये रहेगा, नोट करते हैं, ये आपके पास minus 2 plus 3 x minus है, x square, और minus में 0 है, और divided by क्या आपका, x minus 2, तो इसके अंदर आपको पता है, कि limit tends कर एटों को, 0 upon 0 फों में जाहेगा, जो के visible नहीं है, तो दो एपरोच हैं आपके पास, या तो आप ऐलोपिटल यूज़ कर लें बेटा, या फिर आप इसके factor कर लें, चलो मैं ऐलोपिटल यूज़ कर लेता हूं, limit x tends to 2 positive, ऐलोपिटल क्या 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 रहेता है, तो 3 minus, तो तुझा 4 क्या है बेटा, minus 1, ये भी कितना आया, minus 1, तो left hand और right, दोन अटाने में क्या क्या है, finite ही हों और ये लुज़ लेगे, equal लिए, it means the function is differentiable at x is equal to 2, but not differentiable at x is equal to 1, अब क्या है देखिए, आपको में एक example दिया है, थोड़ी समझाए इसकी, आपको पांच क्यूशन का assignment मिलेगा, ग्रूप में, WhatsApp ग्रूप में साइड करता हूं है, सुबर्चोब को, वो आपको practice करना है, तो कोई भी क्यूशन आपको नहीं आता, समझ में, तो आप मेरे पास ग्रूप में doubt भेज सकते हैं, आपको solution जो है, इसाइन करता है।